बच्चों, आज हम हिंदी की पुस्तक के पाठ नौ, डिजिटल इंडिया नामक कविता का अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले पाठ का परिचय जानेंगे। डिजिटल इंडिया भारत सरकार द्वारा चलाया गया एक कार्यक्रम है, जिसकी शुरुआत 1 जुलाई 2015 से की गई है। इसका उद्देश्य हमारे समाज और देश को डिजिटल रूप देना है। अब देखिए इस कविता का मूल भाव। इस पाठ में यह बताया गया है कि आधुनिक युग में इंटरनेट का प्रयोग तेजी से बढ़ा है। विज्ञान, प्रौद्योगिकी, बैंक, स्कूल, अस्पताल आदि सभी जगह डिजिटल माध्यमों से काम को पूरा किया जाता है। ऐसे में ज़रूरत है कि गाँव, कस्बों आदि में भी इंटरनेट का प्रसार हो, जिससे हमारा पूरा भारत डिजिटल बन सके। तो बच्चों, अब हम पाठ का आदर्श गायन करेंगे और साथ ही साथ उसका भावार्थ भी समझेंगे। तो चलिए सबसे पहला पद्यांश, आओ भारत की पुण्य धरा पर एक नया अध्याय लिखें, मिलकर डिजिटल इंडिया का सपना हम साकार करें। तो इसका संदर्भ है, प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी पाठ्यपुस्तक नव भारती हिंदी पाठमाला के डिजिटल इंडिया नामक पाठ से ली गई हैं। इनमें भारत को डिजिटल बनाने के बारे में बताया है। तो इसका भावार्थ है, प्रस्तुत पंक्तियों में कवि कहते हैं कि आओ हम सब मिलकर अपने भारत की पवित्र भूमि पर एक नई शुरुआत करें। भारत सरकार ने जो डिजिटल इंडिया कार्यक्रम चलाया है, हम सब मिलकर उस सपने को सच करने की कोशिश करें और इंटरनेट से पूरे देश को जोड़ने में अपना योगदान करें।
अगला पद्यांश देखिए बच्चों। स्कूलों संस्थानों को इंटरनेट का उपहार मिले, पाकर विश्व ज्ञान सभी विद्यार्थी प्रतिभावान बने। पढ़ेगा तभी तो बढ़ेगा इंडिया, चलो मिलकर बनाएँ इस देश को डिजिटल इंडिया। तो संदर्भ तो पूरी कविता का एक जैसा ही रहता है, जैसा हमने पहले पद्यांश का पढ़ा था, सेम एज वैसा ही। तो संदर्भ पूर्ववत मतलब कि जैसा पहले पद्यांश का है। भावार्थ, प्रस्तुत पंक्तियों में कवि कहते हैं कि हमारे देश के सभी विद्यार्थियों को इंटरनेट का उपहार मिले, जिससे सभी विद्यार्थी संसार का ज्ञान प्राप्त करके प्रतिभाशाली बन सकें। क्योंकि जब हमारे देश के बच्चे पढ़ लिख कर प्रतिभाशाली बनेंगे, तभी हमारा देश आगे बढ़ेगा। इसलिए हम सब मिलकर अपने देश को डिजिटल इंडिया बनाएँ। अगला पद्यांश देखिए। विकास शहर तक सीमित ना हो, गांवों में अब बदलाव हो, जन जन को जन जन से जोड़ें, संचार का विस्तार करें। गाँव शहर हो इंटरनेट, सुविधाएँ ऐसी प्रदान करें, ले सहयोग किसान भाइयों से फसलों की पैदावार बढ़े। तो इस पद्यांश का भी जो संदर्भ है वो पूर्ववत पहले जैसा ही आएगा। भावार्थ, प्रस्तुत पंक्तियों में कवि कहते हैं कि जो विकास हो रहा है वह सिर्फ शहरों तक ही सीमित नहीं होना चाहिए, बल्कि गाँव में भी होना चाहिए, जिससे वहाँ भी समय के अनुसार बदलाव हो सके। संचार का विस्तार करके हमें देश के प्रत्येक व्यक्ति को आपस में जोड़ना चाहिए। हर गाँव व शहर में इंटरनेट की सुविधाएँ होनी चाहिए, जिससे हम सब विकास की राह पर चल सकें। साथ ही साथ हमें फसलों की पैदावार बढ़ाने के लिए किसानों का सहयोग भी करना चाहिए।
लास्ट आखिरी पद्यांश है, बदल रहा है भारत, कर रहा है विकास, जल्द ही झुकाएगा कदमों पर जहाँ को ऐसा है विश्वास। आओ भारत की पुण्य धरा पर एक नया अध्याय लिखें, मिलकर डिजिटल इंडिया का सपना हम साकार करें। संदर्भ पूर्ववत जैसा पिछले पद्यांशों में बताया गया है। भावार्थ, प्रस्तुत पंक्तियों में कवि कहते हैं कि हमारा भारत देश अब बदल रहा है, क्योंकि यहाँ अब विकास हो रहा है और हम सबको विश्वास है कि एक दिन हमारा देश विकास करते करते पूरी दुनिया से आगे निकल जाएगा। आओ हम सब मिलकर अपने भारत की पवित्र भूमि पर एक नई शुरुआत करें। भारत सरकार ने जो डिजिटल इंडिया कार्यक्रम चलाया है, हम सब मिलकर उस सपने को सच करने की कोशिश करें और इंटरनेट से पूरे देश को जोड़ने में अपना योगदान करें। तो बच्चों, आप सभी को इस कविता का भावार्थ पढ़ना है और याद करना है। तो बच्चों, अब हम यहाँ पाठ में आए हुए कठिन शब्दों के अर्थ को पढ़ेंगे और याद करेंगे। तो देखिए, पुण्य मीन्स पवित्र, अध्याय मीन्स पाठ या प्रकरण, साकार मीन्स सच करना, सुविधा मीन्स साधन, पैदावार मीन्स उपज, संचार मीन्स संबंध स्थापित करने वाला साधन, प्रतिभावान मीन्स विलक्षण बौद्धिक शक्ति वाला, धरा मीन्स धरती, विकास मीन्स उन्नति, विस्तार मीन्स फैलने का भाव और उपहार मीन्स तोहफा। तो इन सभी शब्दों के अर्थों को आपको पढ़ना है और याद करना है। अब देखिए बच्चों, पाठ में आए प्रश्नों के उत्तर। तो सबसे पहले अति लघु उत्तरीय प्रश्न नंबर वन, भारत की पुण्य धरा पर कवि क्या लिखने को कह रहे हैं?
आंसर, भारत को डिजिटल बनाने का नया अध्याय। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्कूलों, संस्थानों को किसका उपहार मिलेगा? आंसर है इंटरनेट का। नंबर थ्री, विश्व ज्ञान की प्राप्ति हो जाने पर विद्यार्थी कैसे बन जाएँगे? आंसर है प्रतिभावान। अब देखिए लघु उत्तरीय प्रश्न। नंबर वन, विकास शहर तक सीमित ना हो, गाँव में अब बदलाव हो। पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए। आशय मीन्स इसका अर्थ। तो आंसर है विकास शहर तक सीमित ना हो, गाँव में अब बदलाव हो। पंक्ति का आशय है कि डिजिटल इंडिया का जो विकास है वह शहर तक सीमित नहीं रहना चाहिए, बल्कि गाँव में भी होना चाहिए और गाँव में बदलाव आना चाहिए। अगला प्रश्न, संचार का विस्तार क्यों आवश्यक है? आंसर, संचार के माध्यम से देश के प्रत्येक व्यक्ति को आपस में जोड़ा जा सकता है। इंटरनेट से गाँव व शहरों को जोड़कर किसानों का सहयोग करके फसलों की पैदावार को बढ़ाया जा सकता है, इसलिए संचार का विस्तार आवश्यक है। अगला प्रश्न, कवि को क्या विश्वास है? आंसर, हमारा भारत बदल रहा है, लगातार विकास कर रहा है और बहुत जल्दी पूरी दुनिया भारत के कदमों में शीश झुकाएगी, ऐसा कवि को विश्वास है। आगे देखिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। नंबर वन, कवि किस सपने के बारे में कह रहे हैं और यह सपना पूरा कैसे होगा? आंसर, कवि भारत को डिजिटल इंडिया बनाने के सपने के बारे में कह रहे हैं और यह सपना तभी पूरा होगा जब स्कूल, संस्थान आदि सब जगह इंटरनेट का प्रयोग हो और सभी छात्र प्रतिभावान बने। भारत के हर गांव, शहर में सभी जगह इंटरनेट की सुविधाएँ हों।
तो बच्चों, आपको सभी प्रश्नों को ध्यानपूर्वक पढ़कर याद करना है और अपनी कॉपी में लिखना है। Thank you and have a nice day.